आज हम देखेंगे आप लाइव वायर डिटेक्टर कैसे बना सकते हो एक IC की मदद से है वो है 4017 IC जैसे 20 रूपे की IC है और इसके साथ आप एक LED लागा कर आप लाइव वायर डिटेक्टर बना सकते है तो चलो सबसे पहले इसके कनेक्शन देख लेते हैं चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास है IC4017 यह कुल 16 पिन की IC है जिसमें पिन नंबर 1 से लेके 7 तक आउपट पिन है और 9, 10 और 11 भी आउपट पिन है यह 8 नंबर ग्राउंड है और 16 नंबर VDD है उन दोनों के साथ हम 9V बैटरी कनेक्ट करेंगे और इसे सबसे पहले और इधर मतलब रिसेट पिन है क्लॉक मतलब क्लॉक इंपुट पिन है जहां से हम इसको 50 एट्स का सिगनल देंगे एंटेना के मदद से और इनेबल पिन्स हम IC को इनेबल करेंगे सबसे पहले अब चाहिए एक बैटरी अब हम प्लस को VDD के साथ कनेक्ट करेंग ठीक है अब हमें आउट्पूट इंडिकेशन के लिए एक LED चाहिए ठीक है अब LED के जो लंबा सीरा है उच्छे हम वह है एनोड और छोटा वाला है क्याथोर्ड ठीक है एनोड को हम कनेक्ट करेंगे किसी भी एक आउट्पूट पे इंसे लेट से हम इदे इसे एक वन पिन और वह LED का करेंट करने का काम करेगा ओके यह हो गई हमारी सर्केट तयार अब हम सेम थिंग को ब्रेट बोर्ड और या फिर पीसीबी पर बना सकते है इसी सर्केट डाइग्राम के साथ अब मैं आपको इसे पीसीबी पर बना कर लाइव डिटेक करके देखा दिखाऊंगा जिससे कि आप एक स्विचबोर्ड है उसका वायर को इंसुलेशन खोले भी नहीं उसके अंदर सप्लाइ आ रहा है कि नहीं वह वायर अंदर से ब्रेक है या नहीं वह आप चेक कर सकते है ठीक है देखिए बनाने के लिए आपको सबसे पहले चाहिए पीसीबी बोर्ड उसक के बाद है नाइन वोल्ट बैटरी एक एलेडी एक रेजिस्टर यह आइसी 4017 डिकेट कांटर आइसी अब सबसे पहले हम सभी कंपोनेंट्स को अंदर लगा देंगे और इससे पीछे से सोल्डर कर देंगे कट कर फिर लगाईए एलेडी इसका ग्राउंड सीरा ग्राउंड के साथ और दूसरा सीरा किसी भी आउटपुट के साथ ले लेंगे और इसे हमने किया इधर ग्राउंड के साथ ठीक है और यह दूसरा सीरा इधर रेजिस्टर के तुरू किसी भी एक आउटपुट में जा अब चलो सुल्डर करते हैं ट्वायर से इधर इनेबल और रिसेट के साथ जम पर मारेंगे अब इसे ब्रेट बोर्ट वर भी बड़ी तेजी से बना सकते हो अगर आपको पर्मेंटि उसके लिए नहीं बनाना है तो अब यह एक्स्टा लेग हम काट लेंगे यह इसके हमें जरुरत नहीं है यह सर्किट को सॉट कर सकते हैं इसलिए हम इसे काट लेते हैं और ग्राउंड के दो यह जंपर काट के हम लगा देंगे जिससे हमारा काम हो जाएगा पूरा देखिए यह मैंने सॉल्डर करके सर्किट रेडी कर दिया नाइन वोल्ट बैटरी से वी सी और ग्राउंड में पावर गया यह हमारे एंटेना की पिन यह हमारे एलेडी करेंट लिमिट करने के लिए रिजिस्टर और यह पीछे कनेक्शन यह हमने इदर इनेबल और दिया है इधर यह वी सी सी है इधर यह एंटेना की पिन जा रही है यह हो गया हमारे कनेक्शन पूरे जैसे हमने मैंने एनिमेशन में दिखाया था इस तरीके से अब देखिए अब इससे स्विच बॉर्ड के करीब ले जाते है और लाइव वायर को डिटेक करते हैं यह तो यहापतमें यहाप आपर नहीं है यह अब यह पएजास दिवार से जा रहा है वहाँ भी यह दिखाएगा देखो यह आपको दिवार के आसपास भी दिखा रहा है, देखो यहाँ पर मतलब यहाँ से पाइप जा रहे है, उसके उपर जाने पर नहीं आएगा, नीचे जाने पर नहीं आएगा, मतलब आप इससे तरीके से इसकी पाइप को भी इसके दिवार के पीछे से जाने वाली पाइप क को भी डिटेक्ट कर सकते हैं देखिया तो थैंक यू इस वीडियो को दिखने के लिए अगर कोई भी क्वैरी हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं इंजिन लाइफ हैकर को आई होप आपको ये प्रोजेक्ट अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो लाइक कर दिजेगा और जैसा कि आपको पता है इस वीडियो के थ्रू जितनी भी अर्निंग होगी वो पूरी पूरी अर्निंग जाएगी इस वीडियो के मेकर को तो वो उनको help करेगी उनके upcoming project के लिए अगर आपने भी ऐसा कोई unique project बनाया है तो आप उन्हें हमारे शाब share कर सकते हैं IndianLifeHacker at the red gmail.com पे अगर आपका project unique रहा तो हम उन्हें भी जरूर share करेंगे इस channel के थूँ ज्यादा details आपको description जे मिल जाएगी तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में किसी नए project के साथ किसी नए unique maker के साथ तब तक के लिए गुद्बाई